हाई दोस्तो बेलंडर इंटरफेस स्क्रीन इस टीटॉरियल में हम बेलेंडर इंटरफेस स्क्रीन के वारे में सेखेंगे इससे पहले मैं आपको बताता चलू किया है Belender एक ऐसा साफ़्ट्वेर है जिसमें अनिमेशन 3D अनिमेशन कार्टून्स बनाई जाते हैं इसमें शार्ट 3D अनिमेशन मुवी बनाई जाती हैं और फुल लेंथ भी बनाई जाती हैं इसमें modeling भी की जा सकती है, इसके functions तो बहुत ज्यादा है, बहुत सारी चीजें इसमें हैं, जो unlimited हैं, दूसरे software की निस्बत, इसमें बहुत सारी चीजें हैं, और यह बहुत ज्यादा वसी software है, और इसके सबसे अच्छी होगी यह है, कि यह बिल्कुल free of cost है, इसमें कुछ भी पैसे नहीं लगते हैं, इसे आप free में download करके use कर सकते हैं, जिस तरह से भी चाहें, commercially use भी कर सकते हैं, इसमें मुकमल अधादी है, इस software की एक खासियत है, कि यह open source है, इसमें आप अपनी मज़्ज़ से भी editing कर सकते हैं, editing करके buttons और इसी चीज़ें भी इसमें आप create करके भी इस्तिमाल कर सकते हैं, तो चलिए हम अपने tutorial स्टार्ट करते हैं, इसमें आप देख रहे हैं, कि आपके सामने एक window आपको दिखाए दे रही है, यह सारी blender की interface screen है, इस screen में आप देख रहे हैं, कि यह 3D view है, जिसमें हम काम करते हैं, यह सारा 3D view है, इस 3D view में cube and 3D cursor यह 3D cursor है, जिसमें एक camera है, यह camera है, जिसमें एक lamp ही है, यह lamp है, यह lamp यहां पे शो हो रहा है, और इसमें आप देख सकते हैं, outliner window है, right side to upper, जिसमें scene से related सारी चीज़े यहां पे शो हो रही होती है, कि इस scene में क्या-क्या चीज़ें मुजूद हैं, और उनकी properties भी यहां पे इसके साथ नीचे इसमें properties buttons window है, यह सारा properties windows है, यह properties buttons है, यह रेंटिंग buttons है, अचा इन सब की थोड़ी इन सब के name और थोड़ी थोड़ी detail भी बार में आपको बताई जाएगी, अभी के लिए हम सिर्फ introduction ही करवा रहे हैं, इसमें आप देख रहे हैं, यहां पे उपर information window है यह जो बार है, और नीचे इस साइड पे left साइड इसमें the tool shelf है, यह tool shelf है, object से related इसमें सारे चीज़ें यहां पे show होती है, tool जो जिसमें काम किया जाता है, तो आप देख सकते हैं, इस window के नीचे हिससे में timeline window है, यह timeline window है, इस timeline window है, इस timeline window से उपर यह 3D view window का header है, यह 3D view window है, इसका यह header है, इस में हम इसके बारे में भी बात करते हैं, यह timeline है, इस timeline में यह frame per second दिये हुए है, fps, जो के यहां पे हम इसको select करते हैं, यह animation rigging में आगे काम आएगा, यह start or end point है, यहां पे timeline का play है, अब देखें के basic blender buttons, जो के properties होती है, इसमें यह properties का button है, properties settings, इसको editor window type भी कहते हैं, इससे आगे जो है render settings है, render settings के बाद sync settings, world settings हैं इसके बाद, इसके बाद object settings है, object settings से आगे constraints है, फिर modifiers, और इसके बाद object data, इसके बाद पर material settings, texture settings, particles of physics, यह चीज़े वहाँ पर नीचे आपको दिखाई थी, वह दी हुई है, और इसके बाद हम बात करते हैं, नीचे जो timeline से उपर header है, उसमें आपको बतारे चलूँगे, क्या क्या चीज़े हैं, दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, 3D, view window header, इसमें आपको बता है, नीचे timeline के उपर जो है, यह मुझूद होता है, इसमें आप देख सकते हैं, कि drawing moods, यह हम पे object mode लिखा है, drawing mood, इससे change होता है, कि object mood से हम edit mood में भी आते हैं, इसका की जो आता है, वो shortcut में tab प्रेस करने स edit mood और object mood में तबदील होता है, यहां से भी इसको हम change कर सकते हैं, इसके साथ display shading है, इसमें हम different kind of shades, इसमें हम change कर सकते हैं, pivot points है, इसके जाब इसके साथ manipulator widgets हैं, और layers है, यहां पे हम देख सकते हैं, layers है, और इसके बाद proportional editing है, proportional editing के बाद snapping tool है, snapping के बाद rendering है, rendering है, यह चीज़ें नीचे header में मुझूद है, यह सारी चीज़ें, और इनके अलावा इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे के आप देख रहे हैं, यह महरा आज का blender interface screen का tutorial है, इसमें हमने आज चांद एक चीज़ें हैं, इसके बाद अगले tutorial में हम इनको detail से one by one देखेंगे, कि यह किस तरह से काम करते हैं, इसमें हम projects पे भी काम करेंगे, कि projects जो हैं, हम किस तरीके से modeling करके project बनाएंगे, और फिर characters भी बनाएंगे, characters बनाएंगे, उसमें हम living करेंगे, और shot में movie क्रिएट करेंगे, तो अदस्तो आज का यह tutorial blender interface screen कम्पीट हुआ,